I gave you my heart.
Hello everyone, मैं हूँ Riya और स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel fashion Mantra with Riya में। सो, आज की इस क्लास में हम लोग सीखने वाले हैं एक परफेक्ट नेकलाइन जो है हमें किस तरह से बनानी चाहिए, कैसे हम उसमें कौन-कौन सी चीज़ें हैं जिनका ध्यान रखते हैं। सो, चलिए बिना किसी देरी के आज के इस क्लास को करते हैं स्टार्ट। और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर हिट कर लीजिए। सो, जो हमारी नेकलाइन होती है वो बहुत तरह से बनाई जाती है, बट मैं इसमें एक आपको बेसिक कॉन्सेप्ट समझा रही हूँ जो बिगनर्स के लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है और उनके अंदर एक कॉन्फिडेंस जो है वो बिल्ड करेगा। आगे मैं आपको एडवांस लेवल पे भी ले जाऊंगी, बट यहाँ पर क्या होता है, जब भी हम कोई भी काम सीख रहे होते हैं हमेशा हमें सरल चीज़ों से सीखना चाहिए, क्योंकि जब हम सरल चीज़ों से सीखते हैं तो हमें थोड़ा-थोड़ा कॉन्फिडेंस आने लगता है कोई भी काम करने के लिए। सो यहाँ पर मैं जो आज आप सभी को नेकलाइन बताने वाली हूँ, वहाँ पर उसमें मैं यूज़ करने वाली हूँ फ्यूज़ी बकरम का। सो ये इजीली आपको मिल जाती है मार्केट में, आपके नियर बाई कोई भी स्टोर हो जहाँ पर सारा स्टिचिंग का सामान मिलता हो, थ्रेड वगैरह, वहाँ पर ये इजीली अवेलेबल होती है। सो वहाँ से आप इसको ख़रीद सकते हैं। ये दो तीन फॉर्म में आती है, हार्ड फॉर्म में भी आती है, और ये जो होती है ये पेपर बकरम जो मैंने इसमें यूज़ किया। एक्चुअली क्या होता है, जब हम इसको वॉश करते हैं तो ये थोड़ा सा श्रिंक हो जाती है या सॉफ्ट हो जाती है, आप एक तरह से ये मान लें। बट जो हार्ड बकरम होती है वो कॉलर वगैरह बनाने में यूज़ की जाती है। सो आप जब भी बकरम ख़रीदें तो आप इन सब चीज़ों का ध्यान रखें कि जब भी आप नेकलाइन ड्रॉ कर रहे हैं तो उसमें आपको फ्यूज़ी या पेपर बकरम का ही यूज़ करना है। सो चलिए बिना किसी देरी के हमारे आज की इस क्लास करते हैं स्टार्ट। सो यहाँ पर हमने ये फ्यूज़ी बकरम है इसको ले लिया है, और यहाँ पर हम जो विड्थ रख रहे हैं वो थ्री इंच की रख रहे हैं और जो लेंथ रख रहे हैं वो सिक्स इंच की रख रहे हैं। सो थ्री इंच पे मैंने बकरम को फोल्ड कर लिया है और सिक्स इंच की जो लेंथ है यानी कि जो डीपनेस है हमारी नेक की, अपने अकॉर्डिंग जितना भी रखना चाहते हैं आप उतना रख सकते हैं। सो थ्री बाई सिक्स की यहाँ पर हम ड्राइंग कर लेंगे। और जो हमारा फोल्डेड साइड है हमेशा याद रखें, या यहाँ पर हमारा राउंड जो है वो अंदर की ओर होगा, जैसा कि आप देख सकते हैं। सो, इस तरह से आपको क्या करना है, एक राउंड ड्रॉ कर लेना है। और यहाँ पर जो नेक लाइन मैं डिज़ाइन कर रही हूँ वो सिर्फ हाफ इंच की ड्रॉ कर रही हूँ। सो आपको हाफ इंच का अलाउंस ही लेकर जो है इस तरह से नेक लाइन जो है अपनी ड्रॉ करनी है, यानी कि नेक लाइन हमने ड्रॉ की और फिर उसमें हाफ इंच का अलाउंस ये जो है उसी थ्री इंच में ही हमें ये सब कुछ करना है। सो ऐसा आपको कर लेना है।
सो, जैसा कि आप देख रहे हैं, मैं जिस तरह से शेप बना रही हूँ ऐसे ही आपको भी शेप ड्रॉ कर लेनी है। आप जो भी शेप देना चाहते हैं, स्क्वायर शेप या फिर स्वीट हार्ट नेक, जो भी नेक आप चाहते हैं बनाना। सो यहाँ पर मुझे इजीली आपको समझाना है, इसीलिए मैं बहुत ही इजी नेक जो है ले रही हूँ। ये सबसे इजी मुझे लगा कि राउंड नेक आपको जल्दी समझ में आ जाएगा, या फिर स्क्वायर नेक भी आप ले सकते हैं। सो इस तरह से इसको बहुत ही आराम से जो है आप कट कर लेंगे। और जब आप इसको इस तरह से कट कर लेंगे फिर आप इसके अंदर का जो पोर्शन है उसको भी अच्छे से कट करेंगे। यहाँ पे हेड पिंस के थ्रू इसको थोड़ा सा सिक्योर भी कर लें। इससे क्या होगा कि आपका जो नेक लाइन है वो यहाँ वहाँ जो है वो नहीं जाएगी और आपका परफेक्ट जो है नेक वो कट जाएगा। सो इसी तरह से पिंस की हेल्प से इसे सिक्योर करके इस तरह से इसकी कटिंग कर लेंगे। सो यहाँ पर आपको दूसरा फैब्रिक लेना है, जैसा कि आप लोग को दिख रहा है मैंने दूसरा फैब्रिक लिया है और उस पर पिंस की हेल्प से जो ये neckline हमने फ्रंट और बैक दोनों की कट कर ली है। जैसा कि मैंने आपको फ्रंट की समझाई, ऐसे ही आपको बैक की भी कट कर लेनी है। और इसके बाद आपको क्या करना है, इसको प्रेस कर लेना है। ये जो बकरम होती है ये प्रेस करने से जो है एकदम चिपक जाती है कपड़े से बहुत ही अच्छे तरह से। जैसा कि आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से फिक्स हो चुकी है। सो ये फ्यूजी बकरम है और जितने भी डिज़ाइनर्स नेक लाइन बनती है उनमें ऑलमोस्ट यही यूज़ की जाती है, क्योंकि ये बहुत ही सॉफ्ट होती है और वॉश करने पे थोड़ा सा श्रिंक भी हो जाती है, एकदम टफ या हार्ड नहीं रहती। सो टेलर्स वगैरह भी इन्हीं का यूज़ करते हैं। सो जब हम इसको कट करेंगे तो हमें अलाउंस इसके इसमें भी रखना है। Near about half half inch का आप इसमें अलाउंस रखेंगे। सो इससे क्या होगा कि जब भी आप कपड़ा बनाएंगे फिर उसकी हेमिंग जो है वो आप इसी अलाउंस में लेकर कट करेंगे। आपको सिर्फ इसके साइड पर कट करना है, बीच में बिल्कुल भी कटिंग नहीं करनी है। यहाँ पर हमने कटिंग कर ली है फ्रंट और बैक दोनों की। और जहाँ पर हमें नेक जो है हमारा अटैच करना है तो यहाँ पे थ्री इंच पर हमने इस तरह से कपड़े पर नॉचेस लगा लिए हैं ताकि ये निशान एक तरह से बना रहे और अच्छे से समझ में आ जाए। सो जो हमने नेकलाइन कट की है उनको हेड पिन्स की हेल्प से सिक्योर कर लेंगे। और जो हमने फ्यूजी बकरम पेस्ट की है हमारे कपड़े पर उसको क्या करना है, सेम एज इट इज़ रखना है। देखिए पूरा कपड़ा सेम है और उसको अंदर से मैंने कट नहीं किया है। और यहाँ पे बाहर से आपको इस तरह से कपड़ा जो है वो रख देना है। ऊपर से आपको बिल्कुल नेक मिलाते हुए जो आपके शोल्डर्स है यानी थ्री थ्री इंच आपने लिया था तो टोटल हमारा सिक्स इंच जो है वो गर्दन की विड्थ आ रही थी। सो सिक्स इंच ही आना चाहिए। आप इसको एक बार अच्छे से मेज़र करके फिक्स कर लें। और इसके बाद आपको बहुत ही ध्यान से और बहुत ही स्लो स्लो आपको जो है वो स्टिचिंग करनी है। सो जो भी हमारी बकरम है उसके एकदम साइड से आपको इस तरह से नेक लाइन जो है वो स्टिच करनी है। आप ज़्यादा मशीन तेज़ चलाएंगे तो फिर आपकी जो सिलाई है थोड़ा बहुत मूव हो सकती है यहाँ वहाँ। सो इसीलिए आप इसको जब भी नेक लाइन ड्रॉ करें तो बहुत ही स्लो हैंड से मशीन पे एकदम अच्छे से वर्क करें। सो जहाँ पर आपका राउंड आएगा वहाँ पे थोड़ा सा आपको अपने फुट को एडजस्ट करना पड़ेगा अगर आपको एकदम नीट अपना वर्क चाहिए नेकलाइन पर। सो इसी तरह से आप इसको बहुत ही सावधानी से पूरे नेक पर इस तरह से राउंड घुमाते घुमाते स्टिचिंग करेंगे। सो वीडियो को बहुत अच्छे से बहुत ध्यान से देखें, एक एक चीज़ को समझने की कोशिश करें, क्योंकि मैं बहुत ही डिटेल में और बहुत ही धीरे धीरे आप लोगों को समझाती हूँ ताकि आपका कोई भी पॉइंट जो है वो मिस ना हो और आप अच्छे से सीख सकें। सो इसी तरह से इसके एकदम करीब से आपको मशीन चलाते हुए आना है। आपको बकरम के ऊपर नहीं स्टिचिंग करनी है, इसके एकदम साइड से एकदम किनारे से स्टिचिंग करते हुए आना है। सो, इसको पिंस की हेल्प से या फिर आप कच्चा करके भी सिक्योर कर सकते हैं। सो, यहाँ पर हमने देख सकते हैं आप एकदम किनारे से पूरी जो है सिलाई लगा ली है और अब हम इसको कट करेंगे। सो, जब भी हम कट करेंगे थोड़ा सा मार्जिन लेकर कट करेंगे, एकदम हमें सिलाई से कट नहीं करना है और बहुत ज़्यादा मार्जिन भी नहीं छोड़ना, बिल्कुल थोड़ा सा आपको मार्जिन छोड़ के रखना है। और डिपेंड भी करता है कि आप किस फैब्रिक पर जो है वो नेक लाइन ड्रॉ कर रहे हैं। अगर बहुत हल्का फैब्रिक है तो आप थोड़ा सा दूर रख लेंगे सीज़र्स को, थोड़ा एक्स्ट्रा अलाउंस दे देंगे। बट अगर आप कोई अच्छा सा फैब्रिक ले रहे हैं जिसके धागे नहीं निकलते हैं तो उसमें आप इस तरह से इतना कम अलाउंस दे सकते हैं। सो यहाँ पर सीज़र्स और आपको मशीन का बहुत ध्यान रखना है, बहुत ही सावधानी से आपको मशीन चलानी है और बहुत ही सावधानी से जो है आपको सीज़र्स। अब इसके बाद क्या करना है, हमें इस तरह से नॉचेस यानी कट्स दे देने हैं। सो ये कट्स क्यों दे रहे हैं, ये कट्स हम इसलिए देंगे जब हम इस कपड़े को पलटेंगे तो ये बहुत ही इजीली फैल जाएगा और अगर हम इसमें कट्स नहीं देंगे तो कपड़ा हमारा उठा उठा रहेगा और हमारी नेकलाइन जो है वो इतनी ज़्यादा सुंदर नहीं बनेगी। सो इस तरह से आपको छोटे छोटे नॉचेस देने हैं और आपको ध्यान रखना है कि आपको सिलाई बिल्कुल भी कट नहीं करनी है। बहुत ही सावधानी से और बहुत ही धीरे धीरे आपको इस तरह से कट्स देने हैं। सो यहाँ पर कट्स जो है हमने दे दिए हैं। अब हमें क्या करना है, जो हमने नेक अपना स्टिच किया है, इसको इस तरह से हमें पलट लेना है अंदर की ओर, ठीक है। और जब भी हम इसको स्टिच कर रहे थे, जो हमने बकरम पर प्रेसिंग करके जो फर्स्ट स्टेप स्टिचिंग का किया है, तो हमें हमेशा इसको फ्रंट साइड पे रखकर सिलना है और बैक साइड पे पलटना है, ठीक है। जैसे मैंने इसको फ्रंट साइड पर स्टिच किया और अब मैं इसको बैक साइड पे पलट रही हूँ। सो इस तरह से हमें पूरे कपड़े को जो है पीछे पलट लेना है और अच्छे से इसको प्रेस कर लेना है। प्रेस करने से ये बहुत ही अच्छे से बैठ जाएगा और सेट हो जाएगा। वैसे तो हमने इसमें नॉचेस दे दिए हैं, सो इसीलिए ये देखिए इतना ज़्यादा नहीं उठ रहा है। अगर हम इसमें नॉचेस नहीं देते तो ये बहुत ही फूला फूला रहता और आपके नेक लाइन में इस तरह से जो है छोटे छोटे नॉट्स आ जाते हैं। बट जब हम इसको नॉचेस देकर फिनिशिंग दे देते हैं तो इस तरह से एकदम फाइन नेक जो है हमें मिल जाता है। इसको पलट के बहुत ही अच्छे से हमने इस पर प्रेसिंग कर ली है, यानी कि आयरन कर ली है। सो आप किसी भी प्रकार का कोई भी नेक हो उसको बहुत ही इजीली बना सकते हैं। बहुत ही इजी मेथड होता है जब भी आप बुकरम से बनाते हैं। सो जैसे हमने फ्रंट का नेक बनाया है वैसे ही हमको बैक का भी बना लेना है। आपको जो भी हमारा नेक हमने ड्रॉ किया उसको रखना है फ्रंट साइड पर और बैक साइड इसको स्टिच करके पलट देना है। फिर हमें इसकी कटिंग करनी है बहुत ही ध्यान से और कटिंग करने के बाद इसको पीछे की ओर पलट देना है। अब इसके बाद जो हमने हाफ हाफ इंच का अलाउंस छोड़ा था हमारी बैक साइड पर, सो हमें क्या करना है, इसको इस तरह से अंदर की ओर फोल्ड करके इसमें एक बार स्टिच लगा देनी, यानी कि हमें एक बार इसमें पूरे पे जो है सिलाई चला देनी है, जिससे क्या रहेगा ये कपड़ा जो है इधर उधर भागेगा नहीं। और अगर आपका एक्स्ट्रा कपड़ा है तो आप उसको कट करके हटा सकते हैं। और इस तरह से एकदम किनारे पर आपको सिलाई जो है वो लगा लेनी है, जैसा कि मैं यहाँ पर आपको लगा कर दिखा रही हूँ। सो यहाँ पर मैंने पूरे कपड़े पर जो है फ्रंट और बैक दोनों नेक पर जो है वो लगा ली है स्टिचिंग। और इस तरह से जो आपको अभी मैंने एक्स्ट्रा कपड़ा दिखाया उसको इस तरह से अंदर करके यहाँ पर हमें इसमें हैमिंग कर लेनी है। सो फ्रंट और बैक दोनों फिनिश कर लिए हैं। अब मैं आपको हैमिंग करके भी बता देती हूँ। सो आपको क्या करना है, जो नीडल है हमारी उसको इस तरह से सीधा करके चलाना है इस तरह से। और जब भी हम करेंगे ऐसा तो हमें बहुत थोड़ा सा कपड़ा लेना है ताकि जो हमारी जो हम भी हैंड स्टिचिंग दे रहे हैं इसमें तो वो ज़्यादा दिखे ना। सो बहुत ही इजी तरीका है, आपको इस तरह से इसको करना है।
सीधा सीधा आप इस तरह से हेमिंग कर सकते हैं। हेमिंग के भी बहुत सारे तरीके हैं, आप जिसमें भी कंफर्टेबल हो आप उस तरह से कर सकते हैं। मुझे ये इजी वे लगता है, सो मैं इस तरह से ही हेमिंग करना पसंद करती हूँ। और जो मैंने यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं किस तरह से हेमिंग कर रही हूँ। सो इस तरह से आपको बहुत ही सावधानी से जो है हेमिंग करनी है। ये आप यहाँ पे देख सकते हैं फ्रंट का व्यू कितना छोटा-छोटा सा दिख रहा है, आपको समझ में ही नहीं आ रहा है। धागे नहीं दिखने चाहिए जब भी आप हेमिंग करें, यही मेन मोटिव होता है। हेमिंग करने से एक बहुत अच्छी फिनिशिंग आती है आपके गारमेंट पर। मैंने यहाँ पर हेमिंग करते वक्त जो है सिंगल थ्रेड का यूज़ किया है। सो सिंगल थ्रेड से इस तरह से हेमिंग करने से आपका जो नेक है वो एकदम फिनिश हो जाता है। सो यहाँ पर हमारी हेमिंग भी कंप्लीट हो गई। अब हम इसको अच्छे से आयरन करके देखेंगे। सो यहाँ पर ये आप देखिए फाइनल लुक हमारी नेक लाइन का, front and back. So I hope आपको आज का ये वीडियो जो है वो पसंद आए और आपके लिए हेल्पफुल हो। किस तरह से एक नेक लाइन जो है हमें ड्रॉ करनी है बहुत ही सुंदर तरीके से नीट एंड क्लीन वर्क के साथ। सो, अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करके ज़रूर ज़रूरत जिनको भी ज़रूरत है स्टिचिंग की, आपको लगता है जिन्हें सिलाई सीखनी है या इंटरेस्ट है उनको या उनको सीखना चाहिए, सो उन सभी के साथ ये वीडियोस जो है मेरे शेयर करें और लोगों की हेल्प करें। जैसे मैं आप सभी की हेल्प कर रही हूँ वैसे ही उन लोगों की भी हेल्प करें जो स्टिचिंग सीखना चाहते हैं। सो चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके इस वीडियो को 150 लाइक्स ज़रूर दीजिए, मुझे अच्छा लगेगा। जैसे आप लोग लाइक करते हैं, अपने प्यारे प्यारे कमेंट्स करते हैं तो मुझे मोटिवेशन मिलता है और अच्छा काम करने का आप सभी के लिए। सो प्लीज़ अपना फीडबैक अच्छा या बुरा जो भी हो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में दें। सो मिलती हूँ नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए take care, बाय बाय।